आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, हमारा क्वेश्चन गिवन है कि the iron sphere weights 10 newton and rest in a V shaped through whose sides are angle side from angle is 60 degree. Okay, ये थ्री डिफरेंट डिफरेंट फिगर हमें दिखाए गए हैं। हमसे पूछ रहा है what are the normal forces exerted by the walls on the sphere in case as shown in figure. In three different cases में नॉर्मल फोर्स क्या होंगे जो कि हमारा इसके वॉल से एग्जर्ट हो रहे हैं। ओके, तो सबसे पहले ए वाले केस के लिए देखते हैं, इसका फिगर देखते हैं कैसे बनेगा और नॉर्मल फोर्सेस कैसे एक्ट करेंगे। ओके, तो फिगर में हम देख रहे हैं फर्स्ट में हमारा डब्ल्यू वर्ड, डब्ल्यू जो डाउनवर्ड टेन न्यूटन गिवन है हमें। ओके, इसके जस्ट अपोजिट में हमारा रिएक्शन उसके स्पर्श करके उसको आर ए लगेगा और एक आर बी हमारा कॉन्टेक्ट पे आर बी इधर लगेगा। ओके, तो आर बी के साथ कोई भी अपोजिट रिएक्शन नहीं है, सो आर बी यहाँ पे क्या होगा आपका R B equal to zero आ जाएगा ना। आर ए यहाँ से क्या देखने मिल रहा है कि अगर बैलेंस करेंगे इक्वेशन तो R equal to W it means ten newton आ जाएगा। ठीक है, तो ये दोनों आपके ऑप्शन आ जाएंगे। सिमिलरली हम बी के लिए देखते हैं कैसे हमारा रिएक्शंस बनेंगे। सो हम देखेंगे बी फिगर के लिए अगर ग्राफ हमारा बनेगा तो कुछ ऐसे फिगर बनेगा, आर ए जो देखिए इस डायरेक्शन में होगा, आर बी इस डायरेक्शन में होगा। तो उनके अगर कंपोनेंट लिखें तो ऊपर हमारा आएगा आर ए कॉस सिक्सटी और आर बी हमारा आर बी कॉस सिक्सटी आएगा। ओके, कॉस सिक्सटी दोनों ऊपर की तरफ आएंगे क्योंकि ये सिक्सटी है तो ये भी सिक्सटी होगा हमारा ये एंगल। सिमिलरली इसी तरह हमारा जो इसका इधर इस डायरेक्शन में आर ए साइन सिक्सटी आएगा और इधर में हमारा R A sorry R B sine sixty आएगा। फोर्स बैलेंस करेंगे तो आर ए इक्वल टू आपका क्या आ जाएगा, R A sine sixty sine sixty cancel out हो जाएगा, R A equal to R B आएगा। तो यहाँ से और क्या आ जाएगा ऊपर से दोनों R A cos sixty plus R B cos sixty, ये दोनों मिलकर किसके इक्वल होंगे, वेट के इक्वल होंगे जो कि हमें टेन न्यूटन गिवन है। तो R A equal to R B है, सो यहाँ से two times R A cos sixty equal to हो जाएगा टेन। कॉस सिक्सटी का मान वैल्यू कितनी होती है वन बाई टू, तो टू से two cancel out, so R A equal to कितना हो जाएगा ten newton, this is equal to R B, so ये हो जाएगा आपका टेन न्यूटन के equal. So R A equal to R B for the second case and both will be ten newton. Similarly for second third case क्या होगा हमारा, थर्ड केस के लिए कैसे बनेगा हमारा देखते हैं इसको। तो इसके लिए अब देखें हमारा फिगर ये ऐसे बनेगा क्योंकि ए से हमारा जो कंपोनेंट जाएगा आर ए इस डायरेक्शन में जाएगा और आर बी इस डायरेक्शन में जाएगा। ओके, ये आपका आर बी डायरेक्शन है। तो इसके कंपोनेंट लिखेंगे आर ए के आप, तो अपोज अपर डायरेक्शन में आप देखेंगे क्या आएगा, ये सिक्सटी है सेम, क्योंकि ये सिक्सटी है हमारा तो ये भी सिक्सटी होगा, तो इधर होगा आपका आर ए साइन सिक्सटी और इधर डायरेक्शन में आएगा आपका आर ए कॉस सिक्सटी। ठीक है, तो फोर्सेस बैलेंस करेंगे क्या होगा हमारा, आर ए कॉस सिक्सटी जो है अपवर्ड लग रहा है, सॉरी हॉरिजॉन्टल है, ये बराबर आपका आर बी के इक्वल होगा और आर ए साइन सिक्सटी जो है ये किसके इक्वल होगा आपका? वेट डब्ल्यू के इक्वल होगा। ओके, तो यहाँ से डब्ल्यू हमें 10 न्यूटन गिवन है क्वेश्चन में, तो R A into sine sixty की value root three by two equal to ten. Okay, तो हो जाएगा ट्वेंटी बाई रूट थ्री, तो आर ए की वैल्यू हो जाएगी आपका twenty by root three newton. Okay, ये आ जाएगा हमारा आर ए की वैल्यू, तो आर ए की वैल्यू इसमें पुट करेंगे तो R A into cos sixty equal to R B है, so R B equal to हो जाएगा आपका आर ए यानी कि twenty by root three into cos sixty, cos sixty value one by two होती है, तो यहाँ से टेन बाई रूट थ्री हो जाएगा, तो ये हो जाएगा ten by root three newton. ठीक है, ये आपका आ जाएगा आर बी। ओके, तो हमें ये मिल गया आर ए की value twenty by root three N newton और आर बी इक्वल टू है ten by root three newton. ठीक है, तो ये आपके तीनों आंसर हो गए। ठीक है, thank you.
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।